Hi friends, Sarkar traders channel में आप लोगों को बहुत बहुत स्वागत है। sarkar traders channel में हम इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे कल मार्केट में क्या हो सकता है, आज का जो है निफ्टी का तेजी, क्या ये तेजी आगे रहेगी एंड आज का निफ्टी का तेजी के पीछे कारण क्या है, क्या बैंक निफ्टी साथ देगा, इन तमाम चीज़ों के ऊपर हम बात करेंगे टेक्निकल चार्ट के साथ, हम बात करेंगे ऑप्शन चेन के साथ, हम बात करेंगे बाहर के मार्केट के साथ। तो दोस्तों, जिन लोग फर्स्ट टाइम हमारे वीडियो को देख रहे हैं उनसे गुजारिश है कि वीडियो पे बने रहिए, कंटिन्यू वीडियो को शुरू से अंत तक देखिए, तब जाके आपको अगर सही लगता है तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकन जरूर दबा के रखिएगा ताकि मार्केट आवर्स में भी हम अलर्टनेस के मुताबिक कुछ ना कुछ वीडियो आप लोगों के लिए पोस्ट करता हूं एंड लर्निंग पर्पस भी वीडियो आप लोगों के लिए पोस्ट करता हूं। चलिए दोस्त, देखते हैं कल के लिए क्या क्या लेवल इंपॉर्टेंट है। और उससे पहले मैं दिखाना चाहूँगा कि आज मैं क्या क्या लेवल कल का वीडियो में प्रोवाइड किया था और आज मार्केट में क्या होता हुआ दिखाई दिया। तो दोस्त, हमारा जो नेक्स्ट क्लासेस है वो है ट्वेंटी फिफ्थ सितंबर, जिसका फीस है सेवन थाउजेंड। आप अगर टू थाउजेंड से सीट बुक करते हैं तो आपका व्हाट्सअप ग्रुप बना हुआ है, उस व्हाट्सअप ग्रुप में स्पेशली कॉल मिलेंगे, जिस कॉल से लेके आप कोर्सेज फीस वहीं से आपको अर्निंग हो जाए। तो चलिए दोस्त, यहाँ पे हम देखेंगे आज के लिए क्या स्थिति बताया था। देखिए, मैं क्लियरली बताया था शुरू का सेशन में एक तेजी, उसके बाद अगर हल्का गिरावट आता है तो इस गिरावट के बाद फिर तेजी। तो आज के सेशन में बिल्कुल ही आपको इससे भी ऊपर जब चला गया, पूरा RELIANCE ने मार्केट को खींचता हुआ चला गया, RELIANCE ने मार्केट को खींचता हुआ ऊपर चला गया। ओके, एंड इसके साथ में आपको मैं दिखाना चाहूँगा कि बैंक निफ्टी में क्या मैं लेवल दिया था और कैसे आज काम किया है। एक्सपायरी डे था, वीकली एक्सपायरी था, तो वीकली एक्सपायरी में ऐसे ही उठक पटक होता है और ये अगर आप सही पिन पॉइंट पता कर सकते हैं तो I think आपसे ज़्यादा कोई गेनर नहीं हो पाएगा। चलिए दोस्त, यहाँ पे कल के लिए जो मैं लेवल दे रहा चाह रहा हूँ वो है, शुरू में आप देखिएगा कि आज का जो हाई है, अगर इस हाई को ब्रेक करके मार्केट ओपन होता है तो यहाँ से फिर से निफ्टी में तेजी रह सकता है। अदरवाइज अगर इस हाई को ब्रेक नहीं कर पाता है तो हल्का गिरावट आ सकता है, जो कि आपको इलेवन थाउजेंड फोर हंड्रेड टेन तक लेके जा सकता है। यहाँ से बाउंस बैक आ सकता है। अगर इलेवन थाउजेंड फोर हंड्रेड को ब्रेक कर देता है निफ्टी में, अगर तेजी सॉरी RELIANCE में अगर तेजी नहीं आएगा फिर से, तो निफ्टी में तेजी शायद थोड़ा सा रुक जाएगा। ओके, तो इसके लिए आपका जो पैरामीटर है, आपका जो मेन लेवल है वो रहेगा इलेवन थाउजेंड फोर हंड्रेड। अगर फोर हंड्रेड को ब्रेक कर देता है तो आपको डाउन साइड में रहना चाहिए, फोर हंड्रेड को ब्रेक नहीं करेगा तो आपको अप साइड में रहना चाहिए।
ओके, ये है निफ्टी का क्लियर पिक्चर। अब देखिए बैंक निफ्टी में लिए आज के लिए हमने क्या बताया थी, आपको क्लियर बताया गया था बाईस हज़ार पाँच सौ तीस से बाईस हज़ार पाँच सौ पचास का एक तेजी शुरू का सेशन में दिखाई दे सकता है। यहाँ से गिरावट आ सकता है जो कि बाईस हज़ार चार सौ से लेकर बाईस हज़ार तीन सौ पचास, एंड यहाँ से एक बाउंस बैक आ सकता है जो कि बाईस हज़ार छह सौ से छह सौ पचास, और इसको अगर ब्रेक नहीं कर पाता है तो यहाँ से फिर से गिरावट आ सकता है। और ये लेवल आपको नीचे के लिए दिया गया था कि बाईस हज़ार दो सौ पचास, अगर इसे भी ब्रेक कर देगा तो और नीचे गिरावट होगा। तो जस्ट मैं एक मिनट के लिए चार्ट दिखाता हूँ। अब देखिए फ्रेंड्स, ये है बैंक निफ्टी का चार्ट। यहाँ पे सुबह का जो तेजी आया था फर्स्ट फिफ्टीन मिनट में, ये तेजी कहाँ तक ले गया निफ्टी को, बाईस हज़ार पाँच सौ। मैं एक बार तेजी का लेवल देख लेता हूँ, बाईस हज़ार पाँच सौ तीस। मैंने आपको इस प्रेजेंटेशन में क्या बताया था, बाईस हज़ार पाँच सौ तीस। ओके, एंड यहाँ से गिरावट क्या आया, गिरावट जो आया कहाँ तक आया, बाईस हज़ार तीन सौ अस्सी। ओके, बाईस हज़ार तीन सौ अस्सी, बाईस हज़ार तीन सौ पचहत्तर। आपको यहाँ पे क्या बताया गया था, बाईस हज़ार चार सौ से लेके तीन सौ पचास के बीच में क्लियर इसका बीच वाला पॉइंट जो है तीन सौ पचहत्तर ये तक आया है। एंड यहाँ से फिर से बाउंस बैक आया है, कहाँ तक गया ये क्लियरली देखिए बाईस हज़ार छः सौ पचास। ओके, ये जो राइट साइड में आपको दिखाई दे रहा है लेवल बाईस हज़ार छः सौ पचास, बाईस हज़ार छः सौ सत्तर को ब्रेक नहीं कर पाया। ओके, एंड यहाँ से जो गिरावट आया, ये गिरावट कहाँ तक आया, देखिए क्लियरली ये जो डाउन साइड है बाईस हज़ार दो सौ पचास। तो ये जो एनालिसिस है आप ही इसका रेटिंग दीजिए जी, ये किस रेटिंग वाला एनालिसिस ऐसे हो सकता है। ओके, चलिए तो देखते हैं अभी। तो ये चैनल अगर आपको अच्छा लग रहा है तो आपको आपका दोस्तों के साथ जरूर शेयर करना चाहिए कि ऐसे भी कोई होते हैं कि इस तरीके से पिन पॉइंट मार्केट का एक दिन पहले दिया जाता है। तो कल के लिए हम क्या देख पा रहे हैं, बाईस हज़ार छः सौ पचास इस लेवल तक सुबह के सेशन में तेजी दिखा सकता है। अगर यहाँ से थोड़ा सा गिरावट आता है तो ये बाईस हज़ार पाँच सौ बीस, यहाँ से जब बाउंस बैक आएगा बाईस हज़ार नौ सौ से लेकर तेईस हज़ार की तरफ अगर बाउंस बैक आता है यहाँ से तो बाईस हज़ार नौ सौ से तेईस हज़ार की तरफ मार्केट लेके जा सकता है। आज निफ्टी कंटिन्यू चला है RELIANCE के बजाय से, लेकिन बैंक निफ्टी नहीं परफॉर्मेंस किया है। लेकिन एज पर एक्सपायरी डे में जैसे होना चाहिए वो काम बैंक निफ्टी आज जरूर किया है। ओके, तो यहाँ पे जो सपोर्ट का लेवल बनता है ये बाईस हज़ार पाँच सौ सपोर्ट का लेवल बन रहा है। जब तक बाईस हज़ार पाँच सौ के ऊपर है तब आप आप ट्रेंड के लिए देख सकते हैं। हम देखेंगे यहाँ पे अभी टेक्निकल चार्ट। देखिए ये है आपके सामने निफ्टी का चार्ट। निफ्टी के चार्ट में जब परसों का जो सपोर्ट बना था उसी टाइम दोपहर को मैं वीडियो बना के जो चीज कहा था और वही चीज निफ्टी में होता हुआ दिखाई दिया।
क्लियर? यहाँ पे कोई डाउट? जिन्होंने परसों दोपहर का बारह बजे वाला वीडियो नहीं देखे थे, मैं वहां पे मार्केट क्लोज होने से पहले ही आपको आगाह किया था कि आज का सिचुएशन इस तरीके से बनना चाहिए और इसके आगे मार्केट में एक तेजी आ सकता है। और अभी क्या हो रहा है, कल का इस हाई को ब्रेक करने के बाद फिर से यहाँ से तेजी आ सकता है, जो कि ग्यारह हज़ार पाँच सौ तीस इस लेवल को एक बार टच करने के बाद हल्का रेस्ट ले सकता है। एंड सेकेंडली ग्यारह हज़ार छह सौ से लेके ग्यारह हज़ार छह सौ चालीस तक जा सकता है। क्लियर? अगर किसी वजह से RELIANCE नहीं चलता है, दोबारा RELIANCE को गिर जाता है तो मार्केट गिर जाएगा, तो आपको RELIANCE के ऊपर जरूर ध्यान देना है। बैंक निफ्टी में क्या स्थिति है, देखिए क्लियरली डाउनफॉल के बाद एक ग्रीन दोजी कैंडल, तो इस ग्रीन दोजी कैंडल को क्लियरली जब आप यहाँ डाउन को ब्रेक होगा तो फिर से दिशा पकड़ेगा। सिंपल सी बात है, इतनी लॉजिक आपके अंदर होना चाहिए दोस्त। तो इस हाई को जब ब्रेक करेगा तो यहाँ से I think आपको near about twenty three thousand and twenty three thousand three hundred, twenty three thousand three hundred से लेके फोर हंड्रेड के बीच का कोई लेवल आपको आने वाले एक से दो दिन के अंदर दिखाई दे सकता है। हम देखेंगे यहाँ पे ग्लोबल मार्केट क्या स्थिति है, डाउ जोन का क्या स्थिति है। तो डाउ जोन में हम भी पहले से ही आपको बताते हैं किस दिन गिरावट आएगा, किस दिन तेजी आएगा। तो डाउ जोन में कल के दिन में हम तेजी का एक्सपेक्टेशन किए थे एंड आज भी हम तेजी का एक्सपेक्टेशन कर रहे हैं कि यहाँ से फिर से ये दो सौ से तीन सौ पॉइंट का तेजी डाउन डाउ जोन में आ सकता है। और इसमें तेजी आएगा तो हमारा एस जी एक्स निफ्टी में तेजी आएगा, एस जी एक्स निफ्टी में तेजी आएगा तो निफ्टी में तेजी आएगा। ओके, ये एक के साथ एक सिमिलरली है। आप अगर देखेंगे कौन सी सेक्टर में आज चला है, देखो आज मैक्सिमम सेक्टर चला है, मैक्सिमम सेक्टर आपको ग्रीन जोन में है। ओके, तो चलिए देखते हैं ऑप्शन चेन। तो ऑप्शन चेन में हम देखेंगे जो नेक्स्ट एक्सपायरी का ऑप्शन चेन को हम यहाँ पे देखेंगे तो आपके सामने यहाँ पे हम लेके आएंगे नेक्स्ट एक्सपायरी के सत्रह सितंबर, सत्रह सितंबर का एक्सपायरी का निफ्टी का क्या एनालिसिस यहाँ पे निकल के आ रहा है। तो देखिए निफ्टी का बिल्कुल सपोर्ट ग्यारह हज़ार चार सौ। अभी ऑप्शन चेन में क्या होता है दोस्त, एक कॉल साइड होता है, एक पुट साइड होता है। ओके, अब पुट साइड में जिस change in open interest column में ज्यादा फिगर दिखाई देता है, ये आपको सपोर्ट का काम करता है। जहां पे आपको क्यूमुलेटिव ओपन इंटरेस्ट बहुत ज्यादा फिगर दिखाई देता है, ये होता है आपको खींचने वाला पॉइंट। तो अभी कहाँ खींच रहा है निफ्टी को, ग्यारह हज़ार पाँच सौ के लिए खींचा जा रहा है। ओके, सपोर्ट कहाँ बन रहा है, तो सपोर्ट आपको बन रहा है ग्यारह हज़ार चार सौ, सेकंड सपोर्ट बन रहा है ग्यारह हज़ार तीन सौ। तो अभी तक तो ये सपोर्ट का काम कर रहा है और आज ही जस्ट एक्सपायरी खत्म हुआ है और आज ही का दिन में आपको ये सिचुएशन दिखाई दे रहा है। तो I think ये बेटर है, कोई खराब सिचुएशन नहीं है। अब जो रेसिस्टेंस बनता हुआ फिलहाल जा रहा है वो ग्यारह हज़ार पाँच सौ, लेकिन मैं ग्यारह हज़ार पाँच सौ से भी ऊपर का उम्मीद जता रहा हूँ।
ओके फ्रेंड्स, चलिए बैंक निफ्टी का ऑप्शन चेन देखते हैं एंड यहाँ पे देखेंगे बैंक निफ्टी का क्या स्थिति है। तो आपको ये सारी चीज़ के ऊपर वाकिफ होना चाहिए, इन सारी चीज़ को एनालाइज करना चाहिए। ओके, और हमारा जो क्लास है, क्लास के अंदर एक एक कैंडल स्टिक से लेके, सिर्फ कैंडल स्टिक तो सबसे नॉर्मल चीज़ है, तो ये कैंडल क्या चीज़ होता है उससे लेके ये आगे तमाम चीज़ का छोटी छोटी ब्रीफिंग के साथ आपको समझाया जाता है। तो यहाँ पे बैंक निफ्टी का जो सेवनटीन सितंबर का एक्सपायरी देख रहे हैं, यहाँ पे अभी क्या देख पा रहे हैं, यहाँ पे देख पा रहे हैं जो कॉल साइड में change in open interest column में twenty two thousand five hundred and put side में twenty two thousand five hundred, मतलब twenty two thousand five hundred एक इंपॉर्टेंट लेवल बन गया है, बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल twenty two thousand five hundred बन गया है। ओके, एंड इससे ऊपर अगर ब्रेक करता है तो ये धीरे धीरे ट्वेंटी थ्री थाउजेंड तक जा सकता है, क्योंकि आप देखिए twenty two thousand five hundred पे चेंज इन ओपन इंटरेस्ट है दो लाख अड़तीस हजार और इसके साथ जो नेक्स्ट रेसिस्टेंस निकल के जा रहा है वो जा रहा है ट्वेंटी थ्री थाउजेंड पे। Okay, twenty two thousand and twenty twenty two thousand five hundred, इसके बाद ट्वेंटी थ्री थाउजेंड। सपोर्ट की बात करें तो सपोर्ट आ रहा है twenty two thousand five hundred, इसके बाद जो सपोर्ट आ रहा है ट्वेंटी टू थाउजेंड पे, यानी कि सबसे बड़ा मेन इंपॉर्टेंट लेवल जो अभी के लिए बन गया है वो है आपको twenty two thousand five hundred. Clear. And रोक किस तरफ है, अभी ऑप्शन चेन में दोनों को तरफ पल्ला भारी है, दोनों तरफ पल्ला भारी है। ओके, अब यहाँ पे देखा जाए तो कम्युलेटिव ओपन इंटरेस्ट जो है ट्वेंटी थ्री थाउजेंड के ऊपर फोर लैक्स ट्वेल्व थाउजेंड का, एंड ऑप्शन चेन में ओपन इंटरेस्ट का कलम जो cumulative open interest column twenty two thousand में three lakhs twenty thousand. Okay, तो ऑप्शन चेन भी आपको थोड़ी बहुत शायद पॉजिटिव ही इशारा दे रहा है। एंड इसके साथ आपको टेक्निकल चार्ट क्या इशारा दे रहा है, तो टेक्निकल चार्ट भी एक क्लियर गिरावट के बाद एक पॉजिटिव ग्रिड कैंडल यानी कि दोजी कैंडल बनता हुआ दिखाई दिया है। तो ये एक पॉजिटिव संकेत है। मैं ये बिल्कुल ही नहीं कह रहा हूं कि निफ्टी घूम जाएगा, क्योंकि हंड्रेड परसेंट निफ्टी के लिए कोई नहीं बता सकता है, मार्केट में कुछ भी हो सकता है। तो यहाँ पे आपको यही देखना है कि मार्केट को एक घूमने का अभी जो बाउंस बैक आ गया है, देखिए जो कंटिन्यू बॉटम पे बॉटम बनाते जा रहा था, आज बॉटम शिफ्टिंग हुआ, टॉप भी शिफ्टिंग हुआ। ओके, तो ये एक इशारा करता है कि शायद गिरावट का दौर खत्म होने वाला है एंड आगे पॉजिटिवनेस आने वाला है। ओके, अब हम देखेंगे आज RELIANCE में ऐसे क्या खबर आ गया है। तो यहाँ पे देखिए RELIANCE का जो न्यूज़ है, ये अमेजन कंपनी में ट्वेंटी बिलियन के आसपास का निवेश करने जा रहा है, फोर्टी फोर्टी फीसदी तक हिस्सेदारी लेने वाले हैं। तो ये जो RELIANCE का अच्छी खबर, और RELIANCE का अच्छी खबर के चलते RELIANCE का स्टॉक के ऊपर कैसे तेजी दिखाई दिया है, जरा ये भी हम देख लेते हैं। RELIANCE का स्टॉक के ऊपर क्या तेजी दिखाई दिया है, शायद आप लोग सभी लोग इस चीज को देख चुके होंगे कि इसमें कितनी शानदार तेजी आज सुबह से दिखाई दिया है। ओके, कंटिन्यू तेजी। और आपको मैं कई दिन से बताते हुए आ रहा हूँ ये लेवल, ये RELIANCE जिस दिन इक्कीस two one two one five zero two one three zero four zero इस लेवल को ब्रेक करेगा तो RELIANCE में तेजी आ जाएगा, RELIANCE में तेजी आएगा तो मार्केट में तेजी आएगा। I think आपको ये चीज क्लियर हो गया है। तो इसी के ऊपर कल भी निगाह रखी है कि RELIANCE इस हाई को ब्रेक करता है, आज का हाई को ब्रेक करता है। देखिए इसमें एक बहुत बड़ी प्रॉफिटेबल वाला चीज है, आज का हाई को ब्रेक करेगा तो फिर से ये जंप करने लगेगा। ओके, आपको हमारे टेलीग्राम चैनल जो sarkar traders टेलीग्राम चैनल है, यहाँ पे आपको बताया गया था RELIANCE के ऊपर कॉल दिया गया था। देखिए ऐसे कॉल आपको कहाँ मिलेगा, जो सात रुपया का चीज, सेवन रुपया का चीज सिक्सटी रुपीज लेके जा सकता है बैंक निफ्टी में। हीरो जीरो सात रुपया का चीज सिक्सटी रुपीज। RELIANCE के ऊपर call, RELIANCE twenty three hundred के ऊपर जो कॉल दिया था वो कहां से कहां तक ले गया आपको, फिफ्टी एट, फिफ्टी एट से हंड्रेड। तो इस तरीके से ये फ्री टेलीग्राम चैनल है और यहाँ पे इस तरीके से कॉल आपको मिलता है। लेकिन आपको काम करना ना करना आपके ऊपर है। आप दो दिन बाद मुझे ये ब्लेम मत कीजिए कि सर आपको कहने से, आपको इन्विटेशन से आपको चैनल ज्वाइन किया था और वहाँ आके मुझे नुकसान हो गया। थोड़ी सी आपको समझदारी के साथ यहाँ पे ट्रेडिंग कीजिए। अब समझदारी भी आपको अगर मैं हर हमेशा हर एक वीडियो में बताते जाऊँ तो शायद वीडियो लंबा हो जाएगा। समझदारी मतलब क्या है, आपको कोई स्टॉक इस लेवल पे बाइंग के लिए दिया हूँ, अब यहाँ तक टारगेट है, ये स्टॉक यहाँ तक गया है, यहाँ से ये नीचे आ गया है, तो क्लियरली आपको ये बाइंग प्राइस में एग्जिट हो जाना है। आपको कोई स्टॉप लॉस ढूंढने का जरूरत नहीं है। अगर यहाँ तक जाके एक दो पॉइंट के लिए अगर आप प्रॉफिट नहीं बुक किए, हमेशा अगर जो भी मैं टारगेट देता हूँ उससे दो चार दो एक पॉइंट पहले ही आप निकल जाइए। अब यहाँ तक मैं वीडियो में आप लोगों को बता देता हूँ। तो ऐसे अगर समझदारी के साथ काम कर सकते हैं तो I think बेहतरीन प्रॉफिट जैसे हमारे स्टूडेंट लोग कमा रहे हैं, इस तरीके से आप भी कमा सकते हैं। ओके, तो ये हमारे स्टूडेंट का प्रॉफिट है, सब कुछ आपके सामने रखा हुआ है। ये हमारा स्टूडेंट का टेली व्हाट्सअप ग्रुप है, जिन लोग नेक्स्ट बैच के लिए सीट बुक कर रहे हैं उनके लिए ट्वेंटी फिफ्थ सितंबर का व्हाट्सअप ग्रुप बनेगा।
ओके फ्रेंड्स, तो I think video आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा है तो लाइक बटन दबाने में कंजूसी ना कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। जिन लोग दोस्तों के साथ शेयर कर रहे हैं उनका इस सितंबर महीने का लास्ट वीक में एक वेबिनार होगा। उस वेबिनार पे जिन लोग शेयर करके मुझे स्क्रीनशॉट भेज रहे हैं उनका उसमें पार्टिसिपेंट मिलेगा। Thank you friends, आज के वीडियो में इतना ही। Tata bye.